नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है Cooking with Subhash Kapoor. तो आइए आज हम बनाने सीखते हैं शाही पनीर। शाही पनीर बनाने के लिए हमको जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए मैंने स्क्रीन पे दिए हुए हैं। इसके लिए हमको चाहिए बढ़िया साफ़ किए हुए धोए हुए 600 ग्राम लाल टमाटर 300 ग्राम प्याज, दो तेज़पत्ता, एक दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा, चार लौंग, चार छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची, दो हरी मिर्च, एक अदरक का टुकड़ा दो इंच के लगभग। अदरक को छील लेना है। जीरा पाउडर ले लिया हमने एक चम्मच एक चम्मच देगी मिर्च, किचन किंग एक चम्मच, नमक ले लिया स्वाद अनुसार। ये हमने काजू ले लिए हैं चालीस से पचास ग्राम। टमाटर को हमने दो हिस्सों में काट लिया है। प्याज को हमने थोड़ा बारीक कर लिया है, ज़्यादा बारीक भी नहीं, ज़्यादा मोटा भी नहीं है। हरी मिर्च और अदरक को बारीक बारीक काट लिया। ये प्याज को हमने दो चम्मच तेल डाल के भून लिया था ब्राउन करके। ये टमाटर को हमने थोड़ा सा पानी डाल के बॉईल करने रखा है। काजू को भी हमने चढ़ा दिया बॉईल करने थोड़ा सा पानी डाल के। ये थोड़ा पक जाएँगे तो उसके बाद इसको प्याज में मिला के और थोड़ा पानी डाल के काजू को इसका पेस्ट बनाएँगे, एक फाइन सी प्यूरी बना लेंगे। ये हमने मिक्सर ग्राइंडर में इसको पीसना है। ये थोड़ा मोटा रह गया, अभी इसको थोड़ा और बारीक करेंगे। ये फाइन पेस्ट बन के तैयार हो गया है। इसमें कुछ लम्स वगैरह तो नहीं रह गया, साबुत काजू का टुकड़ा तो नहीं रह गया, इसलिए हम इसको छन्नी में छानेंगे। अच्छे से छान के जो इसमें नीचे निकलेगी प्यूरी, वाइट ग्रेवी, उसी को हम यूज़ में लाएँगे। आप चाहो तो बिना छाने भी यूज कर सकते हो। ये हमारे टमाटर तैयार हो गए थे बॉयल होके, इसको हम पीसेंगे मिक्सी में। इसको भी हम ऐसे ही छानेंगे छन्नी में। इसके जो बीज और छिलके हैं ऊपर निकल जाएँगे छन्नी में, उसको हम हटा देंगे। हम सिर्फ प्यूरी का यूज़ करेंगे, जो बढ़िया फा, फाइन प्यूरी इसकी निकलेगी। एक कच्ची की सहायता से हम चलाते हुए इसको छानेंगे। ये छन के तैयार हो गई है, इसको यूज करेंगे हम। ये हमने तेल लिए लिया है तीन चम्मच के लगभग। ये क्रीम ले ली दो दो से ढाई चम्मच फ्रेश क्रीम है। अब हम कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पे, तेज़ आंच पे। ये तेल डाल दिया, दो चम्मच तीन चम्मच तेल डाल दिया, अपने टेस्ट के मुताबिक ले लिया करो सब सामान। दो तेज़पत्ता, दालचीनी का टुकड़ा, दो बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, चार लौंग, ये डाल दिए। इसको थोड़ा आधा मिनट हम भुनेंगे। अब इसमें बारीक हरी मिर्च और अदरक जो हमने काट के रखा था उसके एक चम्मच से डेढ़ चम्मच हम लेके इसको कढ़ाई में डाल के अच्छे से भुनेंगे। इसको जल्दी जल्दी चलाना है, ये जलना नहीं चाहिए। आप आंच कम भी कर सकते हो।
जब ये हल्का सा भुन जाए, आप आँच कम ही कीजिए। मैं थोड़ा हाई मीडियम पे भून रहा हूँ। इसमें देगी मिर्च या कश्मीरी मिर्च आपके पास जो भी है, उसको एक चम्मच, डेढ़ चम्मच डाल के मिलाइए। ये हमने किचन किंग या गरम मसाला जो भी हो आपके पास, किचन किंग या गरम मसाला दोनों में से कुछ भी डाल सकते हो। आधा से एक चम्मच हम जीरा पाउडर डालेंगे और प्यूरी डाल के, टमाटर की प्यूरी हमारे पास जो थी उसको डाल के हम अच्छे से पकाएँगे। एक मिनट पकाने के बाद इसमें अब हम काजू और प्याज का जो पेस्ट बनाया था, वाइट ग्रेवी, ये भी मिला दी। इसको भी अच्छे से मिलाएँगे। अगर ये गाढ़ी होगी तो इसमें थोड़ा गर्म पानी मिला सकते हो आप। गर्म पानी मिलाने के बाद इसको ग्रेवी को हम पकाएँगे। इसको चार चार मिनट पकाएँगे, चार पाँच मिनट ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि ये सब कुछ पहले ही पक चुका है। स्वाद अनुसार नमक, तेज़ आंच में मैं इसको पका रहा हूँ। ये थोड़ा पकने के बाद इसमें हम चीनी मिलाएँगे। टेस्ट के मुताबिक आधा छोटा चम्मच चीनी ली थी मैंने, वो डाल दी। ये कसूरी मेथी मेरे पास एक छोटी चम्मच है, इसको हमने रगड़ के थोड़ा इसमें डाल दिया। जब हमारी ग्रेवी पक के तैयार हो गई चार पाँच मिनट, उसके बाद उसको डाला। इसके बाद ये ग्रेवी पकने के बाद हम इसके साबुत मसाले सारे अलग कर लेंगे, इसको हटा देंगे। ये मैंने क्रीम डाल दी। क्रीम डालने के बाद ज़्यादा पकाना नहीं, आप लास्ट में भी क्रीम डाल सकते हो। ये मैंने पनीर लिया था तीन से चार सौ ग्राम, उसको मैंने जल्दी से तेल में फ्राई करके जल्दी से तेल में डालना है, गर्म तेल में, और फट से निकालना है छन्नी से, और पानी में डाल देना है ठंडे पानी में, ताकि ये सख्त ना हो, नरम रहता है। आप कच्चा पनीर यूज़ कर सकते हो, वो भी बहुत टेस्टी होता है। ये हमारी ग्रेवी पक चुकी है, इसने कलर छोड़ दिया है। इसमें हम आप पनीर मिला देंगे, इसको अच्छे से चलाएंगे। इसको ज़्यादा नहीं पकाना, एक मिनट तक पकाना, एक से दो मिनट। अब हम इसको सर्व करेंगे। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक शेयर कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी रेसिपी घर पे ट्राई कीजिए। वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिए। शाही पनीर हमने बहुत बढ़िया बना के तैयार किया है, इसको ज़रूर से ज़रूर अपने घर में ट्राई कीजिए। इजी रेसिपी है। आप सारे ये काजू, टमाटर और प्याज इकट्ठा ही आप तेल में डाल के भून सकते हो, इसको पका सकते हो थोड़ा। मैंने अलग अलग पकाया था, आप इकट्ठा ही पका सकते हो। थोड़ा पानी डाल के तेल में भून के थोड़ा सा पानी डाल के आप पका सकते हो। ये हमने थोड़ी सी क्रीम बचाई थी, इससे गार्निशिंग करेंगे अब। ये हमारा शाही पनीर बन के रेडी हो गया है। मेरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।